नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Janhit Awaz और मैं हूं राशिद। आज 4 मई का दिन है और लाउडस्पीकर का मुद्दा गर्माता जा रहा है। आज सुबह से ही इसको लेकर चर्चाएं हो रही हैं कि आखिर आज क्या कहीं हंगामा होने वाला है। हंगामा इसलिए क्योंकि कई दिन से ये खबर चल रही है कि 3 मई तक Raj Thackeray ने जो अल्टीमेटम दिया था वो पूरा हो चुका है और 4 मई शुरू हो चुकी है और अजान अगर कहीं होती सुनाई दी तो मस्जिद के बाहर ऐलान के मुताबिक वहां तेज आवाज में Hanuman Chalisa का पाठ कराया जाएगा। आपको बता दूं कि कई दिन से खबरें चल रही हैं कि एमएनएस प्रमुख Raj Thackeray जो कि ये साफ कहते हैं कि मस्जिदों में लाउडस्पीकर तेज आवाज में क्यों बजाए जाते हैं, क्यों तेज आवाज में अजान दी जाती है, ये ऐसा साल भर क्यों किया जाता है। हालांकि उन्होंने इस दौरान ये भी कहा है कि ये मैं सिर्फ किसी धार्मिक रंग दे के इसे ना सोचे, मैं सामाजिक बात कर रहा हूं, इसे धार्मिक रंग ना दिया जाए। और चेतावनी देते हुए ये भी कहा है कि अगर आप इसे धार्मिक रंग देते हैं तो आपको जवाब भी इसी भाषा में दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि हमें शांति से बैठकर बात करनी चाहिए। आज कई जगह हंगामा मचा हुआ है, मुंबई में खास तौर पर हंगामा मच रहा है क्योंकि वहां पर उन्होंने ऐलान किया था। एमएनएस के जो कार्यकर्ता हैं वो हिरासत में ले जा रहे हैं, जिस पर Raj Thackeray ने गुस्साते हुए कहा है कि आखिर सरकार हमारे कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर रही है तो गिरफ्तारी करने से क्या होगा, क्योंकि यह मुद्दा तो रुकेगा नहीं, यह आंदोलन चलता रहेगा। लेकिन जो इनकी मांगे हैं, जो लाउडस्पीकर को लेकर हैं, खास तौर पे तेज आवाज़ को लेकर है, वो रुकनी चाहिए। इनका साफ तौर पर कहना है कि ये जो मांग है ये एक सामाजिक तौर पर है, धार्मिक तौर पर नहीं। मैं किसी को अजान बंद के लिए नहीं कह रहा, ना ही नमाज बंद के लिए कह रहा हूं। आप मस्जिद जाइए, प्रार्थना कीजिए, वो आपका हक है। लेकिन ये जो लाउडस्पीकर का मुद्दा है, दरअसल ये इनको रास नहीं आ रहा। लाउडस्पीकर, जैसे कि आपको पता है कि मुस्लिम धर्म में अजान का क्या महत्व है, दिन में 5 बार अजान होती है, सुबह फजर से लेकर ईशा तक, और पांचों बार जैसे लाउडस्पीकर पर होती है। और उस दौरान इनका ये विरोध है कि ये लाउडस्पीकर उतारे जाएं और अजान अगर करनी है तो आप नॉर्मली वैसे कर सकते हैं या फिर लाउडस्पीकर नीचे करके। बहरहाल मैं आपको बता दूं कि मुंबई में इन्होंने कहा कि 1400 मस्जिदें हैं, जिनमें से 135 मस्जिदों ने अजान दी है, वो भी लाउडस्पीकर पर। लेकिन इंतज़ार इस बात का है कि आखिर जैसा इन्होंने ऐलान दी थी, जैसी इन्होंने धमकी भरे तौर पर ये बात कही थी कि अगर 3 मई तक लाउडस्पीकर नहीं हटाए गए तो उसके बाद एमएनएस के जो कार्यकर्ता हैं वो मस्जिदों के बाहर लाउडस्पीकर लगा के Hanuman Chalisa का पाठ करेंगे। अब आप ये देखिए कि आखिर ये कहाँ तक सामाजिक सौहार्द बढ़ाने वाली बात है।
अगर वो ये कहते हैं कि हम शांति से बात करना चाहते हैं, मैं नहीं चाहता कि इसको धार्मिक रंग दिया जाए और मैं शांति से बात करना चाहता हूं, और वो अपनी चुनौती में ये भी कहते हैं कि अगर तीन मई तक नहीं हटाए गए उसके बाद ये मस्जिद के बाहर लाउड स्पीकर बजाएंगे। एक अब आप बात ये समझिए कि अगर वो लाउड स्पीकर की अगर बात है तो उसको बैठ कर बैठ के करके या सर कोर्ट में ले जाके मामला सुलझाया जाए और इस पर जो निर्णय आता है कोर्ट देता है उसका पालन किया जाए। लेकिन ये तो भड़काने वाली बात हो गई अगर आप मस्जिद के बाहर लाउड स्पीकर बज, बजाते हैं और उसके बाद Hanuman Chalisa का पाठ कराए जाते हैं और खुदा न खास्ता अगर वहां पर कोई भी माहौल बिगड़ने वाली बात हुई तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? क्योंकि अमूमन ऐसे ही मामले होते हैं जब माहौल बिगड़ता है, जब सांप्रदायिक सौहार्द बिगड़ता है, आपसी तनाव बढ़ता है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, दिल्ली, ये सब इस बात के अभी ताज़ा सबूत हैं जो अभी वहां पर चला है। रामनवमी हो या फिर जुलूस हो, रैली हो, आपने देखा होगा, हनुमान जयंती के दिन देखा होगा, रामनवमी पर देखा होगा कि कैसे यात्राओं में बवाल करता है, क्योंकि यात्रा निकालने वाले भी बहुत लोग होते हैं और उसमें उत्पात मचाने वाले भी बहुत लोग होते हैं। और इसी दौरान अगर Hanuman Chalisa का पाठ मस्जिदों के बाहर किया जाता है और उस दौरान माहौल खराब होता है तो उन उपद्रवियों पर क्या कार्रवाई होगी, ये देखने वाली बात है। क्योंकि माहौल बिगड़ने में मिनट नहीं लगेगा, लेकिन उसे थामने में और उस दौरान जो संघर्ष होगा, जो बवाल मचेगा, उसका कौन जिम्मेदार होगा, ये सोचने वाली बात है। क्योंकि ये जो तमाम ये जो बहुत ही नाजुक मसला है, इन्होंने कहा है कि ये सामाजिक मुद्दा है, बल्कि इसको धार्मिक रंग ना दें। लेकिन सामाजिक और धार्मिक में केवल बहुत ही माइनर सा फर्क रह जाता है, क्योंकि ये लोगों की आस्था से जुड़ा हुआ मुद्दा है और आस्था को ध्यान में रखकर ही Raj Thackeray को बयान देने चाहिए। और आज सुबह की मैं ताज़ा अपडेट बता दूं, उन्होंने एक बाला साहेब का वीडियो शेयर किया है जिसमें वो कुछ सेकंड का वीडियो है और उसमें कह रहे हैं कि अगर हमारी पार्टी सत्ता में आई तो सारे लाउड स्पीकर उतार दिए जाएंगे, सड़क से जो सड़क पर जो नमाज अता की जाती है वो भी बंद करा दी जाएगी। आज सुबह ही ये वीडियो Raj Thackeray ने शेयर किया है। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर लोकतंत्र के इस देश में, आपसी भाईचारे के इस माहौल में ऐसे बयान देना, ऐसे मुद्दे उठाना आखिर कितना सही है। हमें सोचना चाहिए कि ऐसे मुद्दे उठाने से हमारा देश, हमारा समाज आपस में बटेगा या फिर जुड़ेगा, क्योंकि आपने बहुत ही कम बातें ऐसी देखी होंगी जिससे समाज में भाईचारा बढ़े, मोहब्बत बढ़े। और ये ज़्यादातर बातें ऐसी करते हैं, ऐसे कई नेता हैं जो अपने बयान के लिए जान जाते हैं, जिनमें से एक Raj Thackeray हैं, और इनके बयानों से अक्सर कट्टरता फैलती है, नफरत फैलती है और माहौल बिगड़ता है। और ये भी मामला कोई आसान सा नहीं है, बहुत ही नाजुक मुद्दा है अजान का, क्योंकि लोगों की धर्म विशेष की उनके दिलों से जुड़ा है, उनकी आस्था से जुड़ा है और उसी का ख्याल रखकर इनको बयानबाजी करनी चाहिए। लेकिन अब अगर इस मामले में कोई अपडेट आती है या फिर अगर अभी पूरा दिन बाकी है और अगर अजान होती है और कार्यकर्ता मस्जिदों के बाहर लाउड स्पीकर में Hanuman Chalisa का पाठ कराते हैं, तो आखिर वहां की स्थिति अगर बिगड़ती है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? क्या Raj Thackeray इसकी जिम्मेदारी लेंगे? अगर खुदा न खास्ता वहां पर कुछ ज़्यादा उपद्रव फैल गया, ज़्यादा माहौल बिगड़ गया, तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? बहरहाल अब देखना होगा आखिर ये तमाम बातें, ये तमाम मुद्दों से भी देश जूझ रहा है और अभी पूरा दिन बाकी है। आज चार मई औरंगाबाद में एफआईआर हो चुकी है Raj Thackeray समेत चार लोगों पर, और ये भी कहा जा रहा है कि Raj Thackeray को हिरासत में लिया जा सकता है और उनके घर की सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है, लेकिन अभी तक हिरासत में नहीं लिया है। और हाल फिलहाल में उन्होंने एक ट्वीट शेयर किया है जो बाला साहेब का, जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया। लेकिन अभी पूरा दिन पड़ा है और इंतज़ार इस बात का कि आज नहीं तो कल क्या कोई माहौल बिगड़ेगा, कार्यकर्ता मस्जिद के बाहर पहुंचेंगे या फिर Hanuman Chalisa का पाठ पढ़ाएंगे, और अगर ऐसा होता है तो क्या दोनों समुदाय आपस में टकराएंगे और माहौल खराब होगा। पूरे मुंबई का इन्होंने जिक्र किया है कि चौदह सौ मस्जिद हैं जिनमें एक सौ पैंतीस ने लाउड स्पीकर पर अजान दी है और उन्हीं को ये कोट कर रहे हैं कि आखिर इन पर कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि सुप्रीम वो कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट अब इन पे या फिर अदालत इन पे क्या कार्रवाई करेगी जिन्होंने लाउड स्पीकर पर अजान दी है। सोचने वाली बात है और ये भी देखने वाली बात है कि आगे माहौल बिगाड़ने में ये कितना योगदान देते हैं। बने रहिए हमारे साथ और Janhit Awaz को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।